बायपास की एक टाउनशिप में हथियारों से लैस डकैतों ने कपड़ा व्यापारी के परिवार को बंधक बनाकर डाली डकैती। लूटपाट के साथ ही एक को चाकू मारा और दूसरे का हाथ तोड़ दिया। इस टाउनशिप में कपड़ा व्यापारी के घर नकाबपोश बदमाशों ने डकैती की वारदात को अंजाम दिया। बिजली सप्लाई बंद करके घर में घुसे बदमाशों ने पूरे परिवार को बंधक बनाकर बर्बरता दिखाते हुए घर की ज्वेलरी नकदी लूट ली। विरोध करने पर महिलाओं के साथ मारपीट की। एक परिजन को चाकू घोंप दिया और दूसरे का हाथ तोड़ दिया। कुल मिलाकर इस पूरी घटनाक्रम के बाद यहाँ के रहवासियों में बहुत अधिक डर व्याप्त हो गया है। कहा जा रहा है कि टाउनशिपों में अपराधी बर्बरतापूर्वक अपराधों को अंजाम दे रहे हैं। कल इस परिवार के साथ जो हुआ, उसने पूरे शहर को हिलाकर रख दिया है। पता तो यह भी चला है कि इस पूरे मामले को लेकर पुलिस भी जाँच पड़ताल में जुट गई है। शिप्रा पुलिस के अनुसार घटना रात 12 बजे हुई। यहाँ कपड़ा व्यापारी नारायण तुलसियान अपने तीन भाई, उनके परिवार, एक बहन और माता पिता के साथ रहते हैं। घर में सात सदस्य हैं। रात को दरवाजों को तोड़कर पाँच से सात बदमाश, जिनके मुँह पर रुमाल बंधा हुआ था, अंदर घुसे और घर की बिजली सप्लाई बंद कर दी। बदमाशों ने सबसे पहले अपने स्तर पर पूरे घर को खंगाला और जो मिला उसे समेट लिया। इसके बाद घर वालों को जगाया और उनके सामने हथियार अड़ाकर ज्वेलरी और नकदी रखने की जगह पूछी। बदमाशों का सबसे पहले बलराम तुलसियान ने विरोध किया तो उनकी इतनी पिटाई की गई कि वे बदहवास हो गए। बदमाशों ने उन्हें चाकू भी मार दिया। इसके बाद पुरुषोत्तम ने विरोध किया तो उसकी भी पिटाई की गई। बदमाशों ने व्यापारी की माँ, बहन और माँ के साथ भी मारपीट की। माँ को तो ऐसा चांटा मारा कि खून बहने लगा। इसके बाद किसी ने विरोध नहीं किया। बदमाश 10 लाख से ज़्यादा की नकदी, ज्वेलरी, कीमती सामान सहित बैंक की चेकबुक, पासबुक, एटीएम कार्ड सहित कई दस्तावेज़ बटोर कर ले गए। शहर से दूर बनी इस टाउनशिप में रात को हुई डकैती के दौरान कैद हुए परिवार ने आप बीती सुनाते हुए कहा कि बदमाशों की संख्या पाँच से ज़्यादा थी और सभी घर के अलग अलग कमरों में सो रहे थे। बदमाशों ने माल बटोरने के बाद सभी परिजन को जगाकर एक जगह इकट्ठा किया। घर में रखी ज्वेलरी और नकदी के बारे में पूछताछ की। भाई बलराम को विरोध करने पर चाकू मारा। उनका सीएचएल अपोलो में ऑपरेशन किया गया। एक भाई का हाथ टूट गया। कपड़ा व्यापारी के अनुसार वारदात करने वाले साफ़ सुथरी हिंदी बोल रहे थे, जिसके कारण अनुमान यह है कि बागटांडा की आदिवासी गैंग नहीं है। इसके अलावा चौकीदार से पुरानी रंजिश की बात भी सामने आ रही है।
इस पूरे मामले को लेकर टीआई शिप्रा मोहन जाट का यह कहना है कि डकैती की इस वारदात में आसपास के चौकीदारों का हाथ हो सकता है और सभी चौकीदारों को पूछताछ के लिए थाने पर बुलाया गया। लेकिन एक और बात यह सामने आ रही है कि व्यापारी का एक अन्य व्यापारी के साथ पुराने लेन देन का मामला है। बताया जा रहा है कि सराफे के एक व्यापारी के साथ लेन देन का यह मामला शिप्रा थाने में भी पहुंच गया था। बाद में इसका निराकरण हो गया। इस पुराने विवाद के रंजिश में यह वारदात हुई है या और कुछ मामला है, इसकी जड़ में भी पुलिस जा रही है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.